Hello friends, आप सब कैसे हैं? आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं N I O S National Institute of Open Schooling के द्वारा जारी N I O S class tenth and twelfth का रिजल्ट आप सभी को कैसे देखना है। इस वीडियो में आप सभी को रिजल्ट देखना बताने वाले हैं और हमने यहाँ पर एक कैंडिडेट का रिजल्ट डाउनलोड किया। इस वीडियो में आप सभी को रिजल्ट डाउनलोड करने की पूरी प्रोसेस बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो चलिए बिना देर के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप सभी को रिजल्ट देखने के लिए अपने मोबाइल फ़ोन में सिंपली किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है। हमने यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया। फिर आप सभी को सिंपली सर्च बार पर आना है एंड then यहाँ पर आने के बाद सिंपली टाइप करना है T E R G A T, फिर स्पेस देना है, फिर टाइप करना है C O U R S E. So इतना टाइप करने के बाद आप सभी को सिंपली सर्च करना है। सो जैसे ही इतना टाइप करके सर्च कीजिएगा तो फाइनली यहाँ पर देखने को मिल रहा है टारगेट कोर्स का हिंदी में लिखा हुआ वेबसाइट। इस पर क्लिक कर देना और वेबसाइट को ओपन करना है। वेबसाइट यहाँ पर कुछ इस प्रकार से ओपन हो चुका है एंड then स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन करना है और आ जाना आप सभी को लेटेस्ट अपडेट का सेक्शन में। यहाँ पर आने के बाद फोर्थ अपडेट देखने को मिल रहा है N I O S tenth twelfth result दो हज़ार तेईस, direct link N I O S dot A C dot in class tenth twelfth marksheet. इस पर सिंपली क्लिक कर देना है एंड then ये अपडेट ओपन करनी है। अपडेट यहाँ पर कुछ इस प्रकार से ओपन हो गया एंड then स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन करना और आ जाना आप सभी को डायरेक्ट इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में। सो, यहाँ पर आने के बाद आप सभी को यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे शो कर रहा है check N I O S tenth twelfth result. तो आप सभी को रिजल्ट देखने के लिए तीन सर्वर शो कर रहा है, सर्वर फर्स्ट, सर्वर सेकेंड एंड सर्वर थर्ड। तो आप सभी को सर्वर फर्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। एंड कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आने के बाद आप सभी को रिजल्ट देखने के लिए यहाँ पर सिंपली इनरोलमेंट नंबर फिलअप करना होगा एंड ये जो कैप्चर कोड देखने को मिल रहा है इसमें फिलअप करके सबमिट पे क्लिक करना होगा। तो चलिए यहाँ पर हम रोल नंबर भी फिलअप करके दिखा देते हैं। तो फाइनली यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर रोल नंबर फिलअप हो चुका है एंड then यहाँ पर ये सिक्योर पिन कोड इसमें फिलअप करना है। तो चलिए इसको भी यहाँ पर फटाफट फिलअप कर लेते हैं। And then capture code fill up करने के बाद आप सभी को सिंपली सबमिट का ऑप्शन शो कर रहा है, इस पर क्लिक करना है। तो चलिए सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। तो जैसे सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रिजल्ट कुछ इस प्रकार से पीडीएफ में डाउनलोड होकर यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। आप सभी यहाँ से रिजल्ट का प्रिंट आउट कर सकते हैं। बट अब हम बात करें यहाँ पर अप्रैल रिजल्ट का, ठीक है। तो देखिए वो अभी यहाँ पर रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। उस रिजल्ट की जो मिनिमम जो डेट है रिजल्ट रिलीज होने की वो यहाँ पर 20 जून है। बट अभी रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। जैसे रिजल्ट को जारी किया जाता है आप सभी यहाँ से कुछ इस प्रकार से रिजल्ट को डाउनलोड कर पाइएगा। सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।